तो बच्चों आज की इस lecture में हम लोग बात करने वाले हैं कि small g और capital g में जो सम्बंध होता है वो क्या होता है अब यहाँ पर small g जो बच्चा है वो क्या है गुरत्वीय त्वरण है क्या है गुरत्वीय त्वरण जबकि capital G जो है वो गुरत्वा कर्शन बल नियतांग है क्या है गुरत्वा कर्शन बल नियतांग है अब आईए हम लोग इसे start करते हैं तो बच्चा ये जो संबंध होता है, ये कुछ इस प्रकार कर निकल के आता है, इस्मॉल जी बराबर ये आता है, कैप्टल जी, M E upon R E square, क्या आता है, हमने कहा, ये संबंध आता है इस प्रकार से, इस्मॉल जी बराबर, G M E upon R E square, अब यहां आप देख रहे हैं, जैसा कि बच्चे ये स्मॉल जी, ये क्या होता है, ये आपका गुरुत्विय त्वरण होता है, क्या होता है, इस्मॉल जी गुरुत्विय त्वरण होता है, जब कि आप देख रहे हैं, ये क्या होता है, गुरुत्वा कर्ष्न बल नियतांक होता है और उसके बाद में ME म for mass और यह कि हम कहेंगे mass of earth तो अर्थ मतरब प्रत्थवी और मश दर्भ बैमान यहां कि ME क्या है बैच्चा प्रत्थवी का द्रभ बैमान ऐसे ही आप आप देखेंगे R for radius, E for earth, यह क्या होता है बच्चा प्रत्वी की तरज्या होती है, क्या होती है प्रत्वी की तरज्या, अब दूसरी बात हमें दो बातें और जाननी होगी, वो बच्चा क्या, कि हम जैसा की जानते हैं गुर्त्वा कर्शनबल F बराबर क्या होता है, G M1 M2 upon R square, अब यहां बच्चा यह तो आप जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो समझ लीजिए, M1 और M2 क्या होते हैं, वो कण जिनके बीच यह बल अपलाई होता है, या लगता है, जबकि R क्या होती है, यह दोनों कड़ों, यानि कि M1 M2 कड़ों के मद्धे, या कहो बी सकते हैं, तो इस प्रकार यह आया, एप बराबर G M1 M2 बटा R square, दूसरी बात, न्यूटन के दुतिये नियम से हम जानते हैं, एप बराबर Dier क्या होता है, M A होता है, लेकिन अगर वस्तु किसे गुरुत्वी तुर्ण small g से गिर रही है, या कहो कार्यत है, या कहो उसमें जो गुरुत्वी तुर्ण है, small g है, वस्तु के लिए, तब अच्छा F बराबर क्या बनेगा, इस condition में क्या बनेगा, M G, अब इसके बाद में, Dier, इस प्रकार हम क्या कहेंगे, तो हमने मान लिया, क्या कि माना प्रत्वी का द्रभ्यमान क्या है, M E है, और तरिज्या क्या है, प्रत्वी की आरी है, और फिर हमने कहा, कि M द्रभ्यमान की कोई वस्तु, प्रत्वी तल के निकट कहो, या कहो कि प्रत्वी तल पर इस्थित है, हमने कहा, जो हमारी प्रत्वी है, उसका द्रभ्यमान क्या है, M E है, और तरिज्या आरी है, और M द्रभ्यमान की कोई वस वस्तु प्रत्वी तलपर बच्चा इस्तित है इस कंडिशन में वस्तु तथा प्रत्वी के केंद्र के बीज की दूरी को हम किसके आरी के बराबर लेंगे यानि कि प्रत्वी की तरजिया आरी क्या है प्रत्वी की तरजिया तो हम आरी के क्या करेंगे बच्चा बराबर लिय जैसा कि हम जानते हैं दो कणों के मद्धे क्या या दो पिंडों के मद्धे को जो गुर्टवा करशनल बल लगता है वह म् 1 म 2 बटा र स्कौायर होता है तो म 1 और M2 तो यहां कौन है एक तो प्रत्वी है तो प्रत्वी का द्रबिमान जैसा कि उन्हें M e माना है तरज्य आरी मान रखी है और वस्तु का दर्विमान स्मॉल M तो बच्चा यहां कण कौन है M1 का M e काम करेगा M2 का कौन काम करेगा M करेगा तो इस कंडीशन में यह गुरुत्वा करस्नलपल आप देखे एप बराबर क्या बनेगा तो G M1 M1-91 बच्चा प्रत्वी का दर्विमान काम करेगा तो M e और M2 वस्तु का दर्विमान काम करेगा और बते लाल मेरा आप देखेंगे बते में काउन हो जाएगा प्रत्वी तरज्य आरी स्क्वेर हमने कहा यह समीकर नंबर लाल मेरा क्या है यह समीकर नंबर एक है अब चुकि इसी बल के कारण वस्तु प्रत्वी के ओर गुरुत्वी तुर्ण जी से गिरती है तो दियर इस कंडीशन में न्यूटन के दुतिय नियम से हम क्या कहेंगे दुतिय नियम से तो न्यूटन के दुतिय नियम से हमने का गुरुत्वी तुर्ण जी के या कोई स्मॉल जी के अंतरगत गिरती है तो इस कंडीशन में हम क्या कहेंगे बच्चा एब बराबर यही हो जाएगा आपका एम जी यह हमने कहा समीकर नंबर क्या बना हमारा दो ब और दो से अब बच्चा यह दोनों की दोनों क्या है बल है तो जाहिर सी बात है यह का होंगे दोनों की दोनों बराबर होंगे क्योंकि आपने देखा था इसी बल से गिरी थी तो प्रत्वी की और गुर्टी तुर्ण जी से तो यह जब दोनों बराबर होंगे तो इस कंडी UPON YEAR मेरे का बच्छा constituents RE2 क्या बच्छा MEME भटा RE2 यहीं तो आपको हमने चीत्रवात में और स्जुआत्स अपक्रेशन बताए था कि स्मॉल G Corday में संबंद क्या होता है जी बराबर gME भटे री i2 तो इस प्रकार हम क्या कह सकते हैं कि प्राप्त वेंजग क्या लिख सकते हैं बच्चा यह लिख सकते हैं अगर चाहो तो अब लिख दीजिए कि प्राप्त वेंजग ही क्या है is small z तथा Concept Krishna संबंद है इने की प्राप्त में सम्बंध है और इसके बाद में कुछ हम लोग और आगे विच्छक निकालेंगे तो उसमें इसमें का जो है GME कामान प्रियोग होता है तो अगर GME रिष्ट में लिखने हो समीकड को तो इसे हम इस प्रकार भी डियर लिख सकते हैं, आप देख रहे हैं, यही तो विल जाकम ने यहाँ पर लिख रहा है, इसका अगर हम बटा एक लिखें, तो आप देखें, कहीं चीक गुणा करा हो, तो GME एकन क्या हो जाएगा, भई, GME एकन GME, बराबर डियर क्या हो जाएगा, GRE square, तो अगर हम इसको इस प्रकार लिखना चाहें, तो इस प्रकार भी लिख सकते हैं, यह आप ध्यान रखना आगे हम लोग जो एक्सप्रसन करते हैं, उनमें यह लाल मेरा क्या होता है, काम आता है, तो यह आपको ध्यान रखना है, तो बच्चों हम आसा करते हैं कि हमार वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही मि मिलते हैं अगले लेक्चर में धन्यवाद।